निमेरिकर नमबर 12 है काफी अच्छा कोश्चन है यह दिस्टेंस बिट्विन टू पॉंट चाज़ेस Q1 और Q2 इस 3 मिटर दो पॉंट चाज़ेस है उनके बीच का दिस्टेंस कितना है 3 मिटर दा सम ओफ दिस चाज़ेस इज 20 माइक्रो कुलाम उन दोनो चाज़ेस का सम आपके पास गिवन है चाज़ेस की वैली नहीं है चाज़ेस का सम है that is Q1 प्लस Q2 गिवन है 20 माइक्रो कुलाम माइक्रो करोड करोगे 10 के पाव माइनस 6 कुलाम क्योस्ट नमबर 1 यह आपके पास गिवन है इफ दे चार्ज रिपेल इच अदर विट ए फोर्स ओफ 0.075 न्यूटन दो चार्जे से दोनों सैम पॉलिटेग होंगे तब ही रिपेल कर सकते हैं इसलिए मैंने दोनों को पॉलिटिव गंसिडर कर लिया इनके बीचरिशन कितना हैं ठी मिटर है और एक दूसरे पर कितना रिपल्शन फोर्स अप्लाइ करते हैं 0.075 न्यूटन फोर्स अप्लाइ करते हैं आपके पास Then determine the value of both charges आपको calculate क्या करना है Q1 कितना होगा और Q2 कितना होगा वो आपको determine करना है तो किस तरह determine करेंगे सबसे पहले कुलाम लो लगाएंगे कुलाम लो क्या कहता है कि force कितना होना चीए K Q1 Q2 by R2 कर होना चीए force given कितना है 0.075 है K की value 9 into 10 की power 9 होगा Q1 कितना है नहीं पता Q2 कितना है वो भी नहीं पता That is Q2 upon R2 R की value 3 है 3 का square कितना हो जाएगा 9 9 से 9 cancel out point remove करोगे कितना आएगा 1000 1000 को लिख सकते हैं 10 की power 3 75 upon 10 की power 3 multiply ये cross multiply करोगे 10 की power कितना हो जाएगा 9 equal to Q1 Q2 यहां से हम लोग Q1 और Q2 का product निकलेगा Q1 Q2 कितना हो जाएगा पास 75 multiply 10 की power ये 9 और 3 12 उपाँ जाएगा minus 12 ये एक equation बनी second number आपके पास इस pipe के question करने के लिए हम assume कर लेते हैं Let's consider कर रहे हैं एक formula Q1 minus Q2 का all square क्या होता है Q1 square plus Q2 square minus of 2 Q1 Q2 अभी जो equation है इसके अंदर 2 Q1 Q2 add कर रहे हैं और 2 Q1 Q2 subtract कर रहे हैं तो equation को कोई फरक नहीं पड़ेगा no change लेकिन यहां से हम एक term बना लेंगे Q1 minus Q2 यह minus है का whole square equal to Q1 square plus Q2 square इस term को पर लिख रहा हूँ plus का 2 Q1 Q2 minus के यह कितना हो जाएंगे 4 Q1 Q2 दो term हो गई एक तो 2 Q1 Q2 और minus 2 Q1 Q2 minus के 4 Q1 Q2 अबके पास Q1 minus Q2 का whole square equal to यह term कितना होगा आपके पास यह formula बन गया A square plus B square plus 2 AB का इसको लिख सकते हैं Q1 plus Q2 का whole square minus के 4 Q1 Q2 यहां से Q1 minus Q2 का whole square solve हो रहा है Q1 plus Q2 हमें पाता है equation number first Q1 plus Q2 कितना होता है 20 into 10 की पावर minus 6 इसको लिखेंगे 20 into 10 की पावर minus 6 का whole square minus 4 Q1 और Q2 का product तो वो भी हम calculate कर चुके हैं 75 into 10 की पावर minus 12 75 into 10 की पावर minus 12 Q1 minus Q2 का whole square 20 का square 400 multiply 10 की पावर minus 12 minus 4 multiply 75 300 10 की पावर minus 12 10 की पावर minus 12 दोनों में common हैं तो यह हो जाएगा 400 minus 300 that is 100 100 तो 100 100 multiply 10 की पावर minus 12 यह आया Q1 minus Q2 का whole square Q1 minus Q2 का whole square मुझे चाहिए Q1 minus Q2 इसका उदर जाएगा तो क्या बन जाएगा? under root 100 10 की पावर minus 12 अब इसको क्या लिए सकते हैं Q1 minus Q2 under root 100 को लिख दिया 10 और 10 की पावर minus 12 को 10 की पावर minus 6 का whole square square से root क्या हो जाएगा? cancel out तो Q1 minus Q2 कितना हो जाएगा आपके पास? 10 multiplied 10 की पावर minus 6 that is Q1 minus Q2 equal to 10 micro kula यह बनी equation number 3 अब आपके पास substitution method से आप Q1 Q2 कलकुएट कर सकते हो किस तरीके से? ऐसा करेंगे equation first और second को एक बार add करेंगे तो equation first क्या लिखी गई थी आपकी? equation first थी Q1 plus Q2 equal to 20 multiplied 10 की पावर minus 6 that is equal to 20 micro kula यह थी थी था आपके पास? तो हम लिख सकते हैं equation number first Q1 plus Q2 कितना है? 20 micro kula equation number second Q1 minus Q2 कितना है? कितना है के पास? 10 micro kula दोनों को add किया यह cancel out हो गए यह कितना हो गया? 2 Q1 equal to 30 micro kula तो Q1 कितना आजाएगा? 15 micro kula यह Q1 है अगर Q1 पता है तो Q1 की value equation first है थाड़ किसमें भी रख दीजे? हमें पता है कि Q1 plus Q2 कितना है? 20 अगर Q1 15 है तो Q2 कितना होगा? Q2 हो जाएगा कितना के पास? 20 micro kula minus 15 micro kula that is 5 micro kula तो Q1 की value आएगी 15 micro kula और Q2 कितना हैगा? 5 micro kula तेंक यू